Hello friends, welcome to my channel creating wealth. तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से एक बहुत ही बेहतरीन स्टॉक जो शेयर आगे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखा सकता है। जानेंगे कि ये कंपनी किन प्रोडक्ट्स में डील करती है, कंपनी के आगे क्या Future plans हैं और Future plans को देखते हुए कंपनी के शेयर का क्या Target हो सकता है। और technical analysis भी करेंगे फिबोनाची का टूल लगा के कि कंपनी का चार्ट अभी क्या बोल रहा है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें कि जिससे कि जो भी लेटेस्ट वीडियो मेरे चैनल से रिलेटेड रहा करेगी आपको आसानी से मिल जाया करेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कंपनी का नाम है Biocon Ltd. हर कोई जानता है कंपनी बेहतरीन कंपनी है Biocon फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में, और ये अपने जो प्रोडक्ट्स जो बनाते हैं इनके प्रोडक्ट्स में बहुत बेहतरीन जान है, अच्छी खासी। Let's fight the COVID nineteen outbreak. Company COVID nineteen के लिए वैक्सीन भी बना रही है जिससे कंपनी को काफी अच्छा फायदा आने वाले टाइम में दिखेगा। जेनरिक्स बनाती है, जेनरिक्स दवाइयां बनाती है। बायोसिमिलर प्रोडक्ट इनका जो है वो बहुत ही ज्यादा बेहतरीन है। Novel biologics and branded formulation भी कंपनी बनाती है। <coughs> Biocon Limited, we are the global pharmaceutical company with the belief that everyone everywhere deserve access to affordable quality medicines. Generics बनाती है, biosimilars, research services, R and D में कंपनी बहुत ही अच्छा खासा अमाउंट स्पेंड करती है। नोवल बायोलॉजिक्स आप देख सकते हैं 120 कंट्रीज से ज्यादा कंपनी की प्रेजेंस है, 12,000 से ज्यादा एम्प्लॉयज हैं, 1220 पेटेंट इनके ग्रांटेड हैं, 900 रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क्स हैं कंपनी के पास में। आप देख सकते हैं इन्होंने जो एल्जुमैब एल जो निकाली है कंपनी, एल्जुमैब इन्फेक्शन, इसका जो इन्होंने ये जो डोज है 24/7 कोविड केयर हेल्पलाइन केयर के थ्रू आप Biocon की इस वाली वैक्सीन को भी ले सकते हैं। यहाँ से काम अपना twenty four COVID nine COVID twenty four seven की जो हेल्पलाइन है उसके थ्रू। तो फ्रेंड्स आगे आने वाले टाइम में कंपनी बहुत ही अच्छा काम कर सकती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे Biocon biologics and Viatris Viatris receive European Commission approval for biosimilar bevacizumab. इसको भी इनके ये वाली जो है दवाई, इसको भी यूरोपियन कमीशन से अप्रूवल मिल गया है। और ये जो इन्होंने ये जो लॉन्च की है दवाई Biocon ने, इसको भी let's fight the COVID COVID nineteen. DCGI gives NOD for restricted emergency use for itolizumab in moderate COVID nineteen. तो मतलब थोड़ा सा अगर किसी को अगर प्रॉब्लम है कम प्रॉब्लम है तो उसमें इस दवाई का यूज किया जा रहा है। Biocon बेहतरीन company, थोड़ा सा एक डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे। Biocon is a biopharmaceutical company that is leveraging its affordable innovation model to reduce disparities in access to safe, highly high quality medicine as well as address the gaps in scientific research to find innovate solution to impact a billion lives. Biocon Manifesto as a committed stakeholder of the global health agenda under the UN Sustainable Development Goals. Accessibility, affordability, availability, assurance, चारों चीजें company देती है। Biocon की जर्नी आप देखेंगे 1978 से 1999 में company एक एंजाइम्स company के नाम से स्टार्ट हुई थी। फिर धीरे धीरे company ने किस तरीके का अपना आईपीओ लॉन्च करने के बाद में कुछ और कंपनियों को अपने अंदर में मिलाया और Biocon ने काफी अच्छी प्रोडक्टिविटी अपनी मार्केट में बनाई। आप देख सकते हैं यहाँ पे 2019 and beyond investment in complex generic formulations. तो अभी company जो है इन्वेस्टमेंट कर रही है कॉम्प्लेक्स जेनरिक फॉर्मुलेशंस बनाने के लिए और ग्लोबल इम्पैक्ट जो बायोलॉ बायोसिमिलर जो इनका जो प्रोडक्ट है उसका ग्लोबलाइज बहुत ही अच्छा खासा यूज आगे आता हुआ दिखेगा। नीश प्रोडक्ट बना रही है company, बेहतरीन प्रोडक्ट बना रही है। आप देख सकते हैं पैंसठ हजार दो सौ छियासी मिलियन का इनका रेवेन्यू है, बारह हजार इनके पास एम्प्लॉयज हैं। बेहतरीन प्रोडक्ट company की तरफ से मार्केट में आते हुए दिख रहे हैं। बिजनेस सेगमेंट अगर आप देखेंगे, from pipeline to production, from drug discovery to drug delivery, we bring differentiate high quality and affordable healthcare products and service globally. Biocon Generics, ensuring access through quality, affordability, reality. Biosimilar, expanding access through innovative, inclusive healthcare solution. Syngene, एक company इन्होंने सिंजीन और बना रखी है जिसमें ये आर एन डी करते रहते हैं। अभी कुछ समय बाद मैं सिंजीन का भी एक फोकस प्लान रखूंगा, Future प्लान रखूंगा, आने वाले टाइम में एक वीडियो उससे भी रिलेटेड मैं बनाऊंगा। सिंजीन जो है इनकी company बहुत ही अच्छी ग्रो कर रही है और इस समय जो है आरटीपीसीआर किट भी बना रही है, तो काफी अच्छी बेहतरीन company है। Noble Biologics, pushing scientist boundaries to deliver impactful innovations. Generic business, investing to capacities and capabilities for future growth. Differentiated API business, API business इनका बहुत ही सॉलिड है, among the world largest manufacturer of immunosuppressant and statin API. एक हजार से ज्यादा कस्टमर, हंड्रेड से ज्यादा कंट्रीज में, including US, Europe and large emerging markets में company अपने एपीआई के प्रोडक्ट सेल आउट करती है। Growing formulation footprint, solid oral and parenteral products in both potent and non-potent category.
एंड रेगुलेटरी से इन्हें लाइसेंस भी मिला है कुछ और प्रोडक्ट्स बनाने के लिए। और फोकस थेरेपेटिक सेगमेंट, जो थेरेपेटिक जैसे सेगमेंट है उसमें कंपनी का पूरा फोकस है। इसमें metabolics, oncology, immunology and auto immune indications. Investment for future growth, तो कंपनी एक्सपेंड कर रही है R and D capabilities for newer fermentation derived and chemical synthesis based molecules. Focus on developing niche difficult to make complex molecules with relatively higher entry barriers. तो कंपनी कुछ उन प्रोडक्ट्स पे फोकस कर रही है जो बेहतरीन प्रोडक्ट्स आगे हैं और जिनको बनाना थोड़ा सा मुश्किल है। कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स कंपनी बना रही है जिनका मार्केट में एंट्री बैरियर्स भी हायर हैं। तो कंपनी आर एंड डी पे इतना ज्यादा अच्छा खासा फोकस लगा के रखी हुई है, इतना अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करती है, बहुत ही बेहतरीन। इन्वेस्टिंग 6 बिलियन, आप देख सकते हैं 6 billion in green field fermentation based manufacturing facility in Visakhapatnam, Andhra Pradesh. तो इन्वेस्ट किया हुआ है इन्होंने, कर रही है green field in fermentation based in manufacturing facility Visakhapatnam में। Focus on adopting best in class quality practice and implement digital processes in our quality and related function, retaining leadership in key API with structured cost improvement programs. आप देख सकते हैं 1000 से ज्यादा कस्टमर्स, 280 से ज्यादा पेटेंट ऑब्टेन्ड हैं, 50% global MS and orlistat API and world leader in immunosuppressant, जो एक एपीआई जो आता है इम्यूनोसप्रेसेंट उसके वर्ल्ड लीडर हैं। 800 से ज्यादा metric ton cumulative weight API supplied annually करते हैं। Pure play biosimilar company, fully integrated lab to market, global footprint, strong collaboration, commercial infrastructure in India, making global impact with biosimilar. Biocon Biologics का जो पोर्टफोलियो है बेहतरीन परफॉर्मेंस करता हुआ दिख रहा है इनका ये जो पोर्टफोलियो है। 7 कमर्शियल प्रोडक्ट्स हैं इसमें, 28 पोर्टफोलियो प्रोडक्ट्स हैं, 2 आर एन डी साइट्स हैं कंपनी के पास में, 2 मैन्युफैक्चरिंग साइट्स हैं, 2 बेंगलुरु में, एक मलेशिया में, 3 मैन्युफैक्चरिंग साइट्स हैं। एंड नोवल मॉलिक्यूल्स जो बना रही है कंपनी, उनके भी आगे आने वाले टाइम में काफी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, काफी अच्छी सेल्स आगे देखने को मिलेगी। Pushing scientific boundaries to deliver impactful innovations. एक तो डायबिटीज से लेके बना रही है, उनका जो है फेस फर्स्ट इन्होंने जो है multiple ascending dose studies in type 1 diabetes patient, making good progress in Germany in trial engine, जो अभी ट्रायल में चल रहा है इनका फेज फर्स्ट जो है, और ट्रायल जो है कंप्लीट हो जाएगा एफ वाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक। साथ ही साथ inflammation, itolizumab, novel humanized C D six antibody बनाने के लिए कंपनी ये भी बना रही है।
तो इसकी भी मार्केट में डिमांड आ रही है। ये जो वैक्सीन जो बना रही है कंपनी, इम्यूनो ऑन्कोलॉजी वाले जो प्रोडक्ट हैं कंपनी उनको भी बनाने में लगी हुई है, उनसे भी रिलेटेड कुछ प्रोडक्ट कंपनी बना रही है जिनका कैंसर पेशेंट के लिए यूज होता है, बाइकेरा थेरेपेटिक्स के लिए उनका यूज होता है इम्यूनो ऑन्कोलॉजी। तो कंपनी के ये कुछ और न्यू प्रोग्रेस के प्लांट्स हैं जो कंपनी कुछ न्यू और अपने कुछ ना कुछ न्यू प्रोडक्ट्स और आगे मार्केट में उतारती हुई दिखेगी आने वाले टाइम में। तो फोकस अगर देखा जाए, फंडामेंटली अगर देखी जाए तो कंपनी फ्यूचर बेस्ड है, हाईली आर एन डी करती है कंपनी और इन्वेस्ट करती है बेहतरीन तरीके से। सबसे ज्यादा इनका जो इन्वेस्टमेंट रहता है आर एन डी पे रहता है, मतलब न्यू प्रोडक्ट लाने की कंपनी सोचती है और कॉम्प्लेक्स प्रोडक्ट्स जिससे कि कोई और उन प्रोडक्ट्स को ना बता पाए, बना पाए, बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट्स कंपनी लाने की आगे डिमांड में रहती है और फोकस में रहती है। रिसर्च सर्विस आप देखेंगे इनका बेहतरीन रिसर्च सर्विस है इनके पास में। एंड फाइनेंशियल अगर हाईलाइट्स अगर आप देखेंगे क्वार्टर थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी से क्वार्टर थ्री ट्वेंटी वन में अच्छा खासा परफॉर्मेंस देखने को मिला है। आर एन डी पे एक्सपेंस कंपनी ने ज्यादा किया हुआ है और वो उस पर करती भी है, तो R N D based company है, बेहतरीन परफॉर्मेंस कंपनी के प्रोडक्ट से आती हुई दिखेगी आने वाले टाइम में, जिस तरीके से ये बायोसिमिलर बायोलॉजिक्स को लेके लगे हुए हैं और कुछ न्यू मॉलिक्यूल्स बनाने के लिए कंपनी लगी हुई है। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा technical analysis करेंगे इनके चार्ट पे। एक ये मैं आपके सामने मैक्सिमम चार्ट कंपनी का रखता हूं, देख सकते हैं काफी अच्छी परफॉर्मेंस कंपनी के चार्ट से आती हुई दिखी है। आठ सौ छियासी परसेंट का रिटर्न कंपनी के शेयर ने दिया है। एफडी से ज्यादा शेयर रिटर्न देता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे 55% एनालिस्ट बोल रहे हैं शेयर को बाई करने के लिए। सेक्टर पी से शेयर का पी अब भी नीचे ही चल रहा है, तो अच्छी खासी बढ़त आने वाले टाइम में शेयर से आपको देखने को मिल सकती है। थोड़ा हम एक बार इस पे टूल लगा के देखेंगे, फिबोनाची टूल के थ्रू कंपनी का क्या शेयर का चार्ट बोल रहा है। ये मैंने लॉन्ग टर्म का चार्ट आपके सामने शेयर का रख रखा है, ये शेयर का लॉन्ग टर्म का चार्ट है। कंपनी ने देख सकते हैं आप यहाँ पे 2004 से लेके 2003 तक के बीच में, 2013 तक के बीच में कितना इन्होंने कंसोलिडेशन का फेस दिखाया है। आफ्टर डेट अच्छा खासा कंपनी का चार्ट ऊपर गया है, शेयर का चार्ट ऊपर गया है। तो फ्रेंड्स मैं 2015 का ये वाला जो बेस है, इस वाले बेस को लेके मैं चल रहा हूं और एक बार मैं लॉन्ग टर्म के लिहाज से कंपनी का एक बार चार्ट आपको दिखाता हूं कि कंपनी का जो चार्ट का कैंडल जो बना हुआ है लॉन्ग टर्म के हिसाब से बुलिशनेस में है या बियर बियरिश है। तो आप देखेंगे एक बार यहाँ से मैंने ये यहाँ पे बेस लिया है कंपनी के चार्ट का, क्योंकि इस समय जो कंपनी का चार्ट है वो बुलिश ट्रेंड में है, तो इसी वजह से मैंने नीचे से ऊपर की तरफ फिबोनाची लगाई है। और आप देखेंगे इस समय ये इन तीनों की तीनों जो इसके ये रिट्रेसमेंट हैं इनके ऊपर चल रहा है, मतलब हाईली ऊपर जो वाली जो रिट्रेसमेंट है 38.2 वाली जो रिट्रेसमेंट है उसके ऊपर कंपनी के शेयर का चार्ट चल रहा है। तो कंपनी का चार्ट बिल्कुल अच्छी तरीके से हाईली पॉजिटिव ट्रेंड में है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर देखा जाए तो कंपनी का शेयर जब तक इस वाली रिट्रेसमेंट को नहीं तोड़ता, 227 230 की रिट्रेसमेंट को जब तक नहीं तोड़ के नीचे आता, जब तक चार्ट में कहीं भी कोई भी पैटर्न नहीं बनेंगे नेगेटिव के, ट्रेंड रिवर्सल नहीं देखने को मिलेगा। तो चार्ट अभी लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर देखा जाए तो कोई भी इस शेयर में अपना आराम से परचेस कर सकता है लॉन्ग टर्म के लिहाज से। कहीं भी कोई भी रिट्रेसमेंट नहीं दिख रही है चार्ट को नीचे लाने के लिए, और शेयर में कहीं भी कोई भी अभी ट्रेंड रिवर्सल नहीं दिख रहे हैं, ट्रेंड अभी इसका पॉजिटिव वे में बना हुआ है शेयर का। तो एक हम अब शॉर्ट टर्म के लिए चार्ट लगाते हैं कि शॉर्ट टर्म के लिए शेयर का चार्ट क्या बोल रहा है। तो मैं यहाँ पे एक बार आपको लगा के दिखाता हूँ। ये परफॉर्मेंस कंपनी के शेयर की यहाँ से थोड़ा आती हुई दिखी है अच्छी खासी। आपको मैं ये चार्ट यहाँ पे, ये वाला जो मंथ था ये फेब का मंथ है, ये अप्रैल का, और उसके बाद में मैं आपको जून वाले से चार्ट से लगा के मैं आपको दिखाता हूँ कि इनका क्या बोल रहा है इस समय ट्रेंड, शेयर का ट्रेंड क्या बोल रहा है। तो फ्रेंड्स आप देखेंगे यहाँ पे शेयर ने एक अच्छी खासी बढ़त ली थी। आप ये मंथली इनकी इंडिकेटर जो बनी, ये जो जितनी भी कैंडल बनी हुई है ये मंथ वाइज कैंडल बनी हुई है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो रिट्रेसमेंट है ये इस समय 50% की जो रिट्रेसमेंट है, पॉजिटिव वे से नेगेटिव वे में आया हुआ है चार्ट, 50% की जो रिट्रेसमेंट है उसके नीचे शेयर काम कर रहा है। पूरे महीने इसने उसी के नीचे काम किया है, ये देख सकते हैं आप, पूरे महीने उसी के नीचे इसने काम किया है अप्रैल अप्रैल। और ये साथ के साथ इसने अप्रैल को छोड़ के इसने मार्च में भी वही काम किया है एंड फेब में भी वही काम किया है नीचे ही। तो ट्रेंड, ट्रेंड जो है इसका अभी नेगेटिव है, लेकिन अगर ये इस वाले चार्ट के अकॉर्डिंगली अगर ये शेयर 440 या 450 के ऊपर अगर ये टिकता है शॉर्ट टर्म के हिसाब से, तो अभी इस शेयर को नहीं लेना चाहिए जब तक ये 50% की रिट्रेसमेंट को काट के 430 के ऊपर अगर ये शेयर नहीं टिकना स्टार्ट करता है जब तक। और ये शेयर का चार्ट अगर यहाँ से ट्रेंड रिवर्सल माना जाएगा, शॉर्ट का इसका ट्रेंड का रिवर्सल माना जाएगा जब ये 440 के ऊपर ये स्टॉक टिकना स्टार्ट कर देता है। तो अभी जो चार्ट अगर, अगर हम शॉर्ट टर्म के हिसाब से अगर देख रहे हैं तो शॉर्ट टर्म के हिसाब से ये चार्ट में अभी ट्रेंड रिवर्सल होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये 61.8% के रिट्रेसमेंट के नीचे करीब करीब तीन महीने से है और 50 परसेंट के नीचे 50 परसेंट के अगर नीचे है तो समझ लें आप बियरिश फेस में है और 61.8 परसेंट के नीचे अगर ये चार्ट इसका बन रहा है, इसकी कैंडल अगर बन रही है तो समझ लें आप वेरी बियरिश, मतलब ट्रेंड इसका पूरा चेंज हो जाता है। तो पॉजिटिव ट्रेंड से ये अभी इस समय नेगेटिव ट्रेंड में काम कर रहा है ये शेयर, तो थोड़ा सा अभी सावधानी रखनी चाहिए। जब तक ये चार्ट पे आपको 440 रुपए के ऊपर अगर ये शेयर जब तक नहीं मिलता है तब तक इस शेयर में अभी थोड़ा हाथ नहीं डालना चाहिए। लेकिन जैसे ही ये आपको 440 रुपए के ऊपर अगर ये शेयर टिकना स्टार्ट करे तो आप शॉर्ट टर्म के लिहाज से एंड लॉन्ग टर्म के लिहाज से भी, लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो ऑलरेडी शेयर बहुत ही बेहतरीन है, आपको नीचे अगर मिलता है तो आप जरूर इसको लें। लेकिन शॉर्ट टर्म के हिसाब से अगर आप देखेंगे, आप थोड़ा सा अभी रुकें और शेयर को पहले 440 रुपए के ऊपर थोड़ा सा टिकने दें। 440 रुपए के ऊपर अगर ये शेयर आपको टिकता हुआ अगर नजर आता है तो आने वाले टाइम में ये शेयर आपको बेहतरीन रिटर्न यहाँ से देता हुआ दिखेगा और आपको चार सौ नब्बे रुपए का हाई जो है उसको फिर दोबारा से ये छूता हुआ दिखेगा और इस हाई को भी क्रॉस करता हुआ दिखेगा। तो फ्रेंड, अगर लॉन्ग टर्म के लिहाज से अगर आप देख रहे हैं तो लॉन्ग टर्म के लिहाज से आप शेयर में परचेसिंग कर सकते हैं, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिहाज से अगर आपको अभी परचेस करना है तो उसके लिए आप पहले 440 रुपए के ऊपर शेयर को पहले टिकने दें, देन फिर शेयर में परचेसिंग स्टार्ट करें, क्योंकि शेयर अभी बियरिश कैंडल बना रहा है, बियरिश फेस में कैंडल बना रहा है। पहले इसकी कैंडल आप एक बार 440 रुपए के ऊपर बनने स्टार्ट करने दें, देन फिर आप इसको शॉर्ट टर्म के लिहाज से लें, या इसको 50% के ऊपर वाली जो रिट्रेसमेंट है 420 या 430 रुपए के ऊपर की कैंडल बनने दें, यहाँ कंसोलिडेशन करेगा ऊपर वाले फेस में, पॉजिटिव वाले में, तब आप इस शेयर को परचेज कर सकते हैं। लेकिन लॉन्ग टर्म वाले जो इन्वेस्टर हैं वो इस शेयर को बड़े ही आराम से ले सकते हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म में कंपनी काफी अच्छी वैल्यू क्रिएट करके दे सकती है पैसे की। तो शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म के हिसाब से मैंने आपको प्राइसिंग बता दी है, कंपनी के क्या Target हो सकते हैं। फेस वैल्यू जो शेयर की है वो फाइव है, सिक्स की ईपीएस पे कंपनी का शेयर ट्रेड कर रहा है, सिक्सटी टू की बुक वैल्यू है। एंड आप मैं एक बार आपको बता देता हूँ, कुछ जो ब्रोकरेज फर्म्स हैं वो शेयर के क्या Target दे रहे हैं, 450, 470 रुपीस के एंड 500 रुपीस के आईसीआईसीआई डायरेक्ट Target दे रहे हैं, 500, 520 के Target आ रहे हैं। आने वाले टाइम में शेयर ये Target छूता हुआ दिखाई देगा शॉर्ट टर्म में। अगर ये शॉर्ट टर्म के अगर चार्ट अगर अच्छा बनाता है तो ये आने वाले टाइम में आपको ये वाले Target छूता हुआ दिखाई देगा। कंपनी रेगुलर डिविडेंड पेयर है एंड बोनस एक बार देखेंगे एट सेवेंटी नाइनटीन में कंपनी रेगुलर बोनस पेयर भी है, बोनस भी देती है, बोनस गिवर भी है। आप देख सकते हैं sustainable net profit company generate कर रही है बेहतरीन profit, sustainable profit company generate करती हुई दिख रही है। चार्ट पे जैसे ही साइन अगर आएँगे तो चार्ट अपने आप ही बोलने लग जाएगा। और आप देखें कि लेकिन लॉन्ग टर्म के हिसाब से फंडामेंटली कंपनी का शेयर बहुत ही स्ट्रांग है। ट्वेल्व की आरओई कंपनी जनरेट करती हुई दिख रही है। आगे आने वाले टाइम में ये आपको 20 से लेके 22 तक की भी आरओई जनरेट करती हुई देख सकती है। यहाँ से डबल भी आरओई जनरेट करती हुई देख सकती है, क्योंकि आर एन डी पे कंपनी बहुत ही अच्छा खासा इन्वेस्ट करती है और इनके जो प्रोडक्ट हैं बहुत ही नीश क्वालिटी के होते हैं, बहुत ही सॉलिड क्वालिटी के इनके प्रोडक्ट्स होते हैं। फॉर्मुलेशन से रिलेटेड, एपीआई से रिलेटेड और भी न्यू प्रोडक्ट जो कंपनी बना रही है बायोसिमिलर से रिलेटेड, उनसे अच्छी खासी डिमांड आने वाले टाइम में देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि जो भी लेटेस्ट वीडियो मेरे चैनल से रिलेटेड रहा करेगी आपको आसानी से एक्सेस हो जाया करेगी। Thank you.